नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का, लेकिन मुर्गी पालन का अकेला व्यवसाय करने से बचने वाले हर किसान भाई और हर बेरोजगार युवा के लिए दोस्तों बकरी पालन का व्यवसाय भी सहायभूत हो सकता है। हाँ दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मैं एक व्यवसाय की जगह पर दो व्यवसाय एक साथ कर लूँ तो इसके माध्यम से कभी इसमें कमाई हो जाएंगी तो कभी उसमें कमाई हो जाएंगी, आपका सोचना गलत नहीं है। तो आज मैं आपको जताऊंगा और बताऊंगा दोस्तों कि सिर्फ दस गुंठा यानी दस हज़ार स्क्वायर फीट की जगह आपके पास हो तो दोस्तों देसी मुर्गी पालन और देसी बकरी पालन का व्यवसाय करके आप सोच नहीं सकते इतना मुनाफा, यानी साल भर में दोस्तों आप पच्चीस लाख का मुनाफा वहां पर प्राप्त कर सकते हो। लेकिन कैसे और इसके लिए क्या करना है दोस्तों, जानने के लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद तो आ ही जाएगा, इसलिए एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को भी शेयर कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना, तो आप सभी किसान भाइयों से और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिल सके। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको शुरुआती तौर पर देता हूं कि बेरोजगार युवा हो, युवती हो, साथ ही में दिव्यांग विकलांग व्यक्ति या दोस्तों बुजुर्ग व्यक्ति हो, आपके लिए व्यवसाय का सबसे बड़ा साधन है दोस्तों देसी मुर्गी पालन का। लेकिन आपको देसी मुर्गी पालन पर कोई वहां पर जो है दोस्तों शंका लगती हो तो दोस्तों आप एज अ सस्पेक्शन यहाँ पर देसी मुर्गी पालन के साथ साथ बकरी पालन के व्यवसाय का भी चुनाव कर सकते हो। किस तरह से किया जाना चाहिए बकरी पालन और मुर्गी पालन का व्यवसाय इकट्ठा, आपको अभी समझाता हूँ। इसके माध्यम से आप आपकी राय लेकर आगे भी बढ़ सकते हो। इसके हिसाब से अगर बात करेंगे तो दोस्तों आपको करना क्या है, दस हज़ार स्क्वायर फीट की जगह आरक्षित कर लेनी है। उसकी बीच की जगह दोस्तों यानी दो हज़ार स्क्वायर फीट का बीच का टुकड़ा लेकर दोस्तों वहां पर आपको एक पैक शेड बनवाना है और बाकी बची हुई आइलोर की चार हज़ार स्क्वायर फीट जगह और पैलोर की चार हज़ार स्क्वायर फीट की जगह पर आपको हाफ फेंसिंग कर लेनी, यानी छः साढ़े छः फीट की लोहे की जाली और उसके ऊपर दो तीन फीट की दोस्तों नायलॉन की जाली। ऐसा करने के बाद दोस्तों दो हज़ार स्क्वायर फीट की जो बीच की पैक की हुई जाली है दोस्तों, वहां पर आपको दो हज़ार मुर्गियां, देसी मुर्गियां निचली साइड और तीन सौ देसी मुर्गी जो आसानी से बैठ जाएंगे, और ऊपरी साइड पर दोस्तों आपको बीस देसी बकरे और साथ ही में दो देसी बकरे रखने हैं दोस्तों, जिसके माध्यम से आपका फार्म कंप्लीट हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको एलोर और पैलोर पैलोर दोस्तों वहाँ पर आठ बाय पाँच पर सहजल का पौधा लगा देना है दोस्तों, या सुबबुल का भी पौधा लगवा सकते हैं। एलोर और पैलोर दोस्तों इधर सौ और उधर सौ ऐसे दो सौ पौधे बैठ जाएंगे दोस्तों, जिन्हें हम कंपार्टमेंट ए और कंपार्टमेंट बी नाम देंगे। दोस्तों जब आप शुरुआती तौर पर बकरी पालन और मुर्गी पालन का व्यवसाय इकट्ठा करोगे तो दोस्तों दोनों तरफ से दरवाजे रख दीजिए, क्योंकि दोस्तों पहले आठ दिन जब कंपार्टमेंट ए में मुर्गी रहेंगी तो कंपार्टमेंट बी में खुले में वहां पर आपकी बकरी घूमेंगी। इसके तहत दोस्तों बकरी और मुर्गी का टोटल आप कैलकुलेशन करेंगे तो इसके हिसाब से दोस्तों बहुत ही आसानी से आप आगे बढ़ सकोगे। इसके माध्यम से अगर आप सोचते हैं तो सोचते हुए आपको एक बात और ध्यान में आएंगी कि दोस्तों जो बकरियां होगी तो उन बकरियों के लिए जो फीड है कंपार्टमेंट बी में दोस्तों वो आठ दिन खाएंगे, उसके बाद कंपार्टमेंट ए में चली आएगी। उसके बाद दोस्तों कंपार्टमेंट बी में मुर्गियां जाएंगी और उनका लेंडी खाद खा लेगी। कंपार्ट ए में जब बकरी आएंगी तो उनके लिए सुबबुल और सहजल की जो पौधे की ऊंचाई है बढ़ चुकी होगी, जिसके माध्यम से उनको बहुत ही अच्छा फीड मिलेगा। साथ ही में दोस्तों आप इनमें जो अन्य चारा पिक है इनका जो है दोस्तों इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनमें आप मेथी घास हो, दशरथ घास हो, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके साथ ही दोस्तों जो लेंडी खाद खाया जाता है दोस्तों उसके माध्यम से हमारी मुर्गियों का फीड का खर्च घटता है। मुर्गियां उसके साथ ही दोस्तों बकरियों के शरीर पर जो कुछ आपत्तिजनक और असुविधाजनक घटक होते हैं उनको भी सेवन कर लेती है। इससे बकरियों का वहां पर होने वाला ब्लड का शोषण भी बच जाता है और मेडिकल का खर्चा भी बच जाता है और साथ ही में दोस्तों मुर्गियों को फीड भी मुहैया हो जाता है। साथ ही में दोस्तों बकरियां भी अलट पलट कर दोस्तों कंपार्टमेंट ए और बी में घूमती है, इसलिए उसको अलग अलग तरह के सुबबुल और सहजल के पौधों के माध्यम से फीड मिल जाता है, जिससे दोस्तों उसका फीड का खर्चा पचास प्रतिशत तक घट जाता है। ऐसी सभी बातों को करने के कारणवश दोस्तों हमारा फीड का खर्चा बहुत ज़्यादा घट जाता है। और बात करें दोस्तों इनकम की तो इनकम भी बढ़ जाती है। दोस्तों इनकम की बात करें तो दो हज़ार देसी मुर्गियों को संभालने के बाद इसके माध्यम से होने वाला अंडों का प्रोडक्शन होगा तकरीबन नौ सौ के करीब करीब। नौ सौ अंडों को बेचने के बाद दस रुपए के हिसाब से नौ हज़ार की राशि आपके हाथ में आ जाएगी। इसके हिसाब से दोस्तों आप कितना भी ज़्यादा खर्चा बोलोगे तो तीन हज़ार फीड का, टीकाकरण का सभी मिलाकर खर्चा होगा। बचा हुआ छः हज़ार हर रोज़ का इनकम दोस्तों आपका होगा। इस हिसाब से दोस्तों आप अगर साल साल भर की बात करें तो एक माह में एक लाख अस्सी हज़ार और साल भर में इक्कीस लाख साठ हज़ार की आपकी इनकम हो जाएंगी। साथ ही में दोस्तों बकरियों की बात करेंगे तो आप अगर एक बकरी की बात करते हैं तो पंद्रह हज़ार की बकरी लाने के बाद दोस्तों उस बकरी के माध्यम से हमें दो एक साल में दोस्तों दो बार बैच मिलेंगी, क्योंकि जो बकरी हम लाएंगे वो आठ पंद्रह के दिन दिनों के बाद हमें बच्चे दे देंगी। उसके बाद दोस्तों उन बच्चों को बड़ा करके सात आठ माह के बाद हम बेच देंगे तो पंद्रह से लेकर अठारह हज़ार तक करीब करीब आपके आरा आसानी से चले जाएंगे। वैसे तो पच्चीस हज़ार में दो भी चले जाते हैं, लेकिन इतनी तो राशि आ ही जाएंगी। दोस्तों उसके साथ और एक बात सोचिए कि जब यह बकरी जन जाएगी जनवरी में तो मार्च माह में वो तो प्रेग्नेंट भी हो जाएगी, वहाँ से छः माह के करीब करीब यानी साढ़े पाँच माह का अवधि होता है, तो न सितंबर माह में फिर एक बार बच्चों को जन्म देगी और दिसंबर माह तक ये बच्चों की बैच नंबर टू बेच देंगे तो इससे हमें दस पंद्रह हज़ार और मिल जाएंगे। यानी कि दोस्तों अगर हम मोटा मोटी पकड़ ले तो एक बैच अगर खाने में भी चली गई दोस्तों बकरियों के और एक बैच बेचने के लिए चली गई तो साल भर में आपका मुनाफा पंद्रह से लेकर बीस हज़ार का आसानी से हो जाएगा। इसका मतलब है कि बीस बकरियां संभालते हो तो आप आसानी से तीन से लेकर चार लाख का मुनाफा इकट्ठा कर सकते हो। इसका मतलब है दोस्तों आप आसानी से पच्चीस लाख की इनकम कमा सकते हो एक साल में बकरी पालन और मुर्गी पालन का व्यवसाय करके। लेकिन मेरा क्या कहना है कि कभी पच्चीस लाख होगी, कभी बीस लाख, कभी पंद्रह लाख, तो कभी तीस लाख का भी मुनाफा होगा। लेकिन दोस्तों मुनाफा लेते हुए अगर आप बकरी पालन और मुर्गी पालन को एक साथ करोगे तो आप एग्री टूरिज्म को बढ़ा सकते हो और दोस्तों आने वाले लोगों की संख्या बढ़ने की वजह से दोस्तों आपका फार्म भी प्रचलित हो जाएगा। इसकी वजह से दोस्तों एक व्यवसाय करने की जगह पर दोस्तों उसी जगह में दो व्यवसाय करोगे तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदे का सौदा हो सकता है और आप दिन दुगनी रात चौगनी प्रोग्रेस भी कर पा सकते हो। ऐसे में दोस्तों मुर्गी पालन और बकरी पालन का यह नायाब तरीका इस्तेमाल करके सिर्फ दस गुंठा यानी दस हज़ार के स्क्वायर फीट ज़मीन पर दोस्तों आप लाखों का मुनाफा यानी हर साल पच्चीस लाख का मुनाफा कमा सकते हो। दोस्तों मन में अडिग विश्वास हो और दोस्तों चट्टानों के खिलाफ लड़ने की क्षमता हो तो दोस्तों वह व्यक्ति कभी असफल नहीं हो सकता है। क्या आप चट्टान जितने मजबूत हो? अगर हाँ तो बहुत ठीक है। और दोस्तों साथ ही में दो हज़ार मुर्गियां और साथ ही में बीस बकरियां एक साथ खरीदने की जगह पर दो तीन बकरियों से शुरुआत कीजिए और सौ मुर्गियों से शुरुआत कीजिए। मैं सौ से आपको तेईस सौ तक पहुंचा दूंगा। इसके लिए इंक्यूबेटर की आवश्यकता लगेगी। इंक्यूबेटर को बुकिंग करने के लिए, मार्गदर्शन पाने के लिए नंबर नोट कर लीजिए दोस्तों। आप यहाँ पर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ, यही दोस्तों गेम चेंजिंग नंबर होगा कि दोस्तों जो आपको आसानी से पच्चीस लाख का मुनाफा एक साल में कमा कर देगा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में क्या है आपकी राय कमेंट्स करके बताइए। पसंद आया होगा वीडियो जरूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास ये और ऐसे वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल भी कर सकते हो। रहा होगा आपका Subscribe करना तो आप सभी किसान भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि मुर्गी पालक भाइयों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो समय समय पर आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज की वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।